जय श्री कृष्ण। स्टार प्लस की यूट्यूब पेज पर आने के लिए आप सभी का बहुत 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 धन्यवाद। अपने फेवरेट शो देखने के लिए आ, स्टार प्लस की यूट्यूब पेज को सब्सक्राइब करें और वो बेल आइकन को हिट करना मत भूलिए। हाँ, ध्यान रखो।
मैं सोचता था कि मैं एक अच्छा बाप था, पर अच्छा क्या, मैं तो बाप ही नहीं बन पाया। सिर्फ स्कूल की फीस भरने से, महीने का खर्चा उठाने से बाप नहीं बन सकता। बाप बनने के लिए अपने बच्चों की, अपने औलाद की जरूरत को दिल में जगह देनी होती है। ये समझना पड़ता है कि बच्चों की जरूरत बाप की जिद से ज्यादा बड़ी होती, पर मैं अपनी जिद के आगे अपने बच्चों की जरूरत नहीं देख पाया। बाकी मेरे पास आई थी और मैं सिर्फ तुम्हें नीचा दिखाने में लगा रहा। मैंने उसकी जरूरत देखी नहीं और तुम हर हाल में बच्चों को संभालती रही।
ऐसा मत कहिए, मैं जानती हूँ आप बच्चों से बहुत प्यार करते हैं।
करता था, लेकिन न जाने कब मेरी ईगो मेरे प्यार से ज्यादा बड़ी हो गई। मुझे हर चीज में, हर इंसान में, हर बात में सिर्फ तुम्हें नीचा दिखाने के लिए कोई ना कोई बहाना दिखता था। यहां तक कि अपने अपने बच्चों में भी। नफरत की इस लड़ाई में एक पति जीतता गया, लेकिन एक बाप हार गया। I hated you, Anupama. मुझे लगता था कि मैं इस कदर नफरत कभी किसी और से नहीं कर सकता, लेकिन आज उससे ज्यादा मैं खुद से नफरत करता हूं।
बहुत नफरत करता हूं आज।
दूसरों को माफ करना आसान है, पर खुद को माफ करना बहुत बहुत मुश्किल। पर आपको अपने आप को माफ करना पड़ेगा। अगर आप खुद को नहीं संभालेंगे तो स्वीटी को कैसे संभाल पाएंगे आप? हम फिर से साथ तो नहीं आ सकते, पर ये कोशिश तो कर सकते हैं ना कि हमारे अलग होने का असर स्वीटी पे ना हो।
तुम पाखी को रख लो Anupama, मुझसे नहीं होगा। मैं घर, नौकरी, बच्चे सब कुछ एक साथ नहीं संभाल पाऊंगा। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं बेहतर होने की कोशिश नहीं करूंगा, एक अच्छा पिता बनने की कोशिश नहीं करूंगा, but I need your support. तुम्हारा साथ नहीं मांग रहा हूं मैं, बस सहारा मांग रहा हूं।
आप परेशान मत होइए। मैं अपने बच्चों के लिए जो चाहे वो करूंगी, सब करूंगी।
I want to be a better father for Pakhi. Samar को हमेशा तुमने संभाला। तोशु ने जब गलती की तो तुमने उसे सही रास्ता दिखाया। And now for for Pakhi, I need your support.
Sweety, Samar, Toshu, हमारी बहू, हमारे पूरे परिवार को हम मिलके संभालेंगे। हमारे बीच भले कुछ हो ना हो, ये परिवार है और हमेशा रहेगा। मैं स्वीटी के पास हूँ।
Yes Kavya.
पाखी को होश आया?
हाँ,
Thank God she is fine. अच्छा भी तुम अभी आ रहे हो या सुबह आओगे?
पता नहीं, देखता हूँ।
देखता हूँ मतलब?
देखता हूँ मतलब कि मैं सुबह डिसाइड करूंगा कि मैं आ पाऊंगा या नहीं। बाकी उठेगी तो उसकी कंडीशन पे डिपेंड करता है। अगर वो कहेगी कि I have to stay with her, then I have to stay with her.
ऐसे तो वो कहेगी कि तुम और Anupama एक दूसरे को डिवोर्स भी मत दो और फिर से तुम उसी घर में रहने लग जाओ, तब भी क्या तुम वही करोगे जो वो चाहेगी?
Kavya, you really think this is the time for all this discussion? Hmm? मेरी बेटी डरी हुई है।
और मेरा डर?
भी मैं अच्छी तरह से जानती हूँ कि Anupama और तुम पाखी के लिए कुछ भी कर सकते हो। That's why I want to know कि अगर पाखी तुम दोनों को साथ रहने के लिए कहेगी तो तुम क्या करोगे? What will you do?
Good night Kavya.
अगर इमोशनल ब्लैकमेलिंग इतनी इफेक्टिव होती है तो फिर मुझे भी कुछ ऐसा ही करना चाहिए। शायद तब वी को मेरी वैल्यू रियलाइज हो। वाओ पाखी वाओ, क्या गेम खेला है तुमने। मैंने तो सिर्फ तुम्हें धमकी दी थी कि मैं तुम्हें तुम्हारे पापा से दूर कर दूंगी, मगर तुमने तो एक झटके में ही उसे मुझसे दूर कर दिया।
Hare Krishna Krishna Hare Krishna, Hare Krishna Krishna Hare Krishna, Hare Krishna Krishna Hare Krishna, Hare Krishna Krishna Hare Krishna Krishna Hare Krishna.
भगवान करे ये नया दिन एक नई शुरुआत लेकर आए।
I hope so.
तुम दोनों इसी तरह हमेशा एक साथ क्यों नहीं रह सकते? मैंने कहा था तुम दोनों के ये फैसले की कीमत तुम्हारे बच्चों को चुकानी पड़ेगी, और देखो आज यही हो रहा है। अरे अब तो समझो, और अब तो ये तलाक का तमाशा बंद करो। अरे एक साथ नहीं तो अलग अलग कमरे में रहो, पर एक छत के नीचे घर में तो रहो। हमारे लिए ना सही, अपने बच्चों के लिए। मैं तुम दोनों के सामने हाथ जोड़ती हूँ, इस घर की खुशियों की भीख मांग रही हूँ। बस खत्म करो ये झगड़ा, नहीं तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। तुम्हारे लिए Anupama अच्छी पत्नी नहीं, पर इसके लिए तुम अच्छे पति नहीं। पर हमें लग रहा है कि तुम दोनों अच्छे माँ बाप नहीं हो। तुम दोनों में लाख अंतर है, फिर भी एक बात ऐसी है जिसमें तुम दोनों एक हो, और वो है तुम्हारे बच्चे। जब तुम्हारे बच्चों की बात आती है ना, तब तुम्हारा डर, तुम्हारा गुस्सा, तुम्हारे शब्द, तुम्हारी भाषा, सब कुछ एक हो जाता है। तुम दोनों को पता नहीं चलता है, पर हम लोगों को दिखाई देता है। तुम्हारे बच्चों के लिए तुम एक हो।
अरे अपने बच्चों के लिए माँ बाप तो अपनी जान दे देते हैं और तुम एक घर में नहीं रह सकते। अरे खुशी से नहीं तो मजबूरी से, पति पत्नी बनकर नहीं तो माँ बाप बन के रहो, पर रहो, और नहीं रह सकते तो रहना पड़ेगा। अब ना मैं तुम लोगों की मानूंगी ना सुनूंगी। बस करो ये तलाक का तमाशा और एक छत के नीचे रहने लगो।
बा इससे कुछ बदलेगा नहीं।
हाँ बा, हम एक घर में रहकर भी साथ में नहीं होंगे, ना खुद खुश रहेंगे और ना किसी को खुश रख पाएंगे।
तो अब हम सब लोग कौन सी खुशी में झूम रहे हैं?
बा सबको सब कुछ पता है, पाखी को भी। तो फिर साथ में रहने का नाटक क्यों? और काव्या
काव्या से मुझे कोई मतलब नहीं है, मुझे सिर्फ मेरे परिवार की खुशियों से मतलब है। तुम लोग मुझे स्वार्थी या मतलब ही समझते होंगे तो समझो, पर बस अब जो मैं कह रही हूँ वही होगा।
बा।
बस मुझे कुछ नहीं सुनना है, मैंने बोल दिया सो बोल दिया।
लीला, Vanraj और Anupama को क्या कह रही थी?
सुन लिया है तो पूछ क्यों रहे हो?
पूछ नहीं रहा, टोक रहा हूं। देखो लीला, रिश्ता कच्ची मिट्टी नहीं होता है कि जो चाहे आकार दे दो, बिगड़ गया तो मिटा दो और फिर से बना लो।
तो क्या करूं, रिश्ते बचाने की कोशिश भी ना करूं?
वो कोशिश इन दोनों ने पच्चीस सालों तक की है। पच्चीस सालों से दोनों खुश नहीं थे। कम से कम अब तो खुश रहने दो, अपने मन की करने दो।
अरे इतने महीनों से अपनी मन की तो कर रहे हैं, खुश है ना हम है ना बच्चे हैं ना वो खुश है।
उन्हें कैसे खुश रहना है, खुश रहना है कि नहीं, वो उनका फैसला है। बच्चों की परवाह उन्हें भी है लीला। हमें उन्हें बताने की जरूरत नहीं कि बच्चों के लिए क्या करना चाहिए क्या नहीं। अगर त्याग करना है तो करने दो, नहीं करना है तो दूसरा कोई रास्ता ढूंढ लेंगे। बस तुम उन्हें मजबूर मत करो, हाथ जोड़ता हूं।
बा डरी हुई है ना तो इसलिए ऐसा कह रही थी।
हम्म एनीवे, हमें अभी इस सब के बारे में नहीं, सिर्फ पाखी के बारे में सोचना चाहिए। I think पाखी को प्रोफेशनल हेल्प की जरूरत है।
मतलब?
जैसे शरीर की तकलीफ के लिए डॉक्टर होते हैं, वैसे ही मानसिक तकलीफ के लिए भी डॉक्टर होते हैं, जिन्हें साइकोलॉजिस्ट कहा जाता है। I know हमारी सोसाइटी में साइकोलॉजिस्ट के पास जाना बहुत अजीब समझा जाता है, लोग घबराते हैं। पर अगर आदमी अपनी शारीरिक तकलीफ के लिए डॉक्टर के पास जा सकता है, सर्दी जुकाम खांसी के लिए, तो फिर मानसिक तकलीफ के लिए साइकोलॉजिस्ट के पास क्यों नहीं जा सकता? और वैसे भी इंसान जो बात अपनों से नहीं कह पाता है वो एक अनजान डॉक्टर से बड़ी आसानी से कह देता है। और मुझे लगता है कि पाखी को एक ऐसे डॉक्टर की जरूरत है।
मुझ पे भरोसा रखो Anupama.
भरोसा है, पति पे ना सही पिता पे भरोसा है। मैं जानती हूँ स्वीटी के लिए आप जो भी फैसला लेंगे कभी भी गलत नहीं लेंगे। बच्चे जो बात अपने पिता को नहीं बता पाते वो अपनी माँ को बताते हैं। जो माँ से नहीं कह पाते वो अपने भाई बहन दोस्तों से कह देते हैं। पर फिर भी बहुत सारी बातें मन में ही रह जाती है। कड़वी बात बोलो तो चुभ जाती है और अगर मन में रख लो तो अंदर ही अंदर घाव कर देती है। स्वीटी के साथ भी शायद ऐसे ही हुआ है। हाँ, बस ये ध्यान रखिएगा कि स्वीटी के लिए जो भी डॉक्टर आप करेंगे ना वो सबसे बेस्ट हो।
Don't worry, मैं पाखी के इलाज में कोई कमी नहीं छोड़ूंगा।
Sorry God, I know मैंने स्टुपिडिटी की, मम्मी पापा को हर्ट किया। एंड I promise मैं ऐसी स्टुपिडिटी दोबारा नहीं करूंगी। बस मेरे मम्मी पापा एक साथ आ जाए। I really want to see them together.
चाय पियेंगे?
हम्म, अदरक वाली, एकदम कड़क, बिल्कुल बाकी डांट जैसी।
उतनी कड़क तो दुनिया की कोई भी चाय नहीं हो सकती हो।
Anupama,
हाँ?
तुम पाखी के इलाज का स्ट्रेस मत लेना। पाखी के इलाज का सारा खर्चा मैं करूंगा। नौकरी नहीं है पर सेविंग्स है।
मुझे पैसों पे नहीं, पिता पे भरोसा है।
Good morning V. I am sorry, शायद मुझे इन्फॉर्म करके आना चाहिए था।
It's okay. लेकिन ये इतनी सुबह सुबह तुम यहाँ?
आज मुझे ऑफिस जल्दी जाना था, इसलिए मैंने सोचा कि तुमसे मिलते चलूं और पाखी के भी हालचाल पूछ लूं।
पाखी सो रही है अभी।
क्या हुआ वी, तुम इतने स्ट्रेस्ड क्यों लग रहे हो?
पाखी को लेके परेशान हूं काव्या। I think मुझे उसे साइकोलॉजिस्ट के पास ले जाना पड़ेगा।
That's a good thing.
अगर हमने उसका ध्यान अच्छी तरह से रखा होता तो शायद ये नौबत नहीं आती। एनीवे, अब वो जब तक पूरी तरह से अच्छी नहीं हो जाती तब तक I need to be with her.
मतलब तुम रोज यहाँ आया करोगे?
काव्या, मेरे पास अभी आर्ग्यूमेंट का समय नहीं है। तुम्हें ऑफिस के लिए लेट हो रहा होगा। See you later.
अरे वी रुको, I meant के रोज यहाँ वहां करने से अच्छा है कि you stay here, यहीं रहो वी। और जब भी तुम्हारा मन करे या तुम्हारे पास टाइम हो तब मुझसे मिलने आ जाया करना। I miss you.
मैं खुद ही तुमसे मिलने आ जाती भी, लेकिन मैं जानती हूँ कि यहाँ पे किसी को भी मेरा यहाँ आना पसंद नहीं है, इसीलिए तुमसे कह रही हूँ। We am really trying very hard, but मैं जानती हूँ कि मैं कभी भी तुम्हारे घर में या तुम्हारी फैमिली में Anupama की जगह नहीं ले पाऊंगी, but still I am trying. Anyways, तुम्हें देखना चाहती थी तो देख लिया, अब मैं चलती हूँ।
Have a good day.
You too we.
एक बार डॉक्टर से पूछ लेता हूँ आज का अपॉइंटमेंट है कि नहीं।
दिमाग तेरा ठिकाने है कि नहीं? तोशु और किंजल को क्या कह रही थी? स्वीटी को दिमाग के डॉक्टर के पास लेके जाने। तुझे मेरी पोती पागल लगती है?
वाह, मैंने ऐसा कब कहा?
तो दिमाग के डॉक्टर के पास क्या उसे फेशियल कराने ले जा रही है?
वाह, सुबह सुबह आप इतना गुस्सा क्यों कर रहे हैं?
गुस्सा दिलाने का काम करते हो और फिर कहते हो कि गुस्सा ना हो, तो क्या वो गांधी जी के बंदर की तरह आंख कान नाक सब बंद करके बैठूं?
अरे लीला, ये दोनों पाखी का भला ही सोच रहे हैं।
ये दोनों पाखी का नहीं, सिर्फ अपना भला सोचते। अगर तलाक की जिद छोड़ देना ये दोनों तो फिर पाखी अपने आप ठीक हो जाएगी, पर नहीं, उल्टा ये दोनों तो अपनी बेटी पागल है वो साबित करने पे तुले हैं, और पैसे का पानी होगा वो अलग।
धीरे बोल लीला, पाखी सुन लेगी।
अरे मैं तो चाहती हूँ कि वो सुन ले, ताकि उसे भी पता चले कि उसके प्यारे माँ बाप कितने स्वार्थी है।
आप शांत हो जाइए ना।
पहले तू तमाशा करना बंद कर तो मैं शांत हो जाऊंगी। जब भाषण देती है तब तो कहती है कि मैं मेरे बच्चे के लिए जान दे दूंगी, परिवार के लिए ये करूंगी वो करूंगी, जमीन आसमान एक कर दूंगी, हिमालय को पिघला दूंगी। पर जब करने की बारी आती है तब तू तेरी जिद नहीं छोड़ती है, तब त्याग नहीं करती है। अरे कैसी माँ है तू, अपनी बच्ची के लिए इतना नहीं कर सकती? आत्मसम्मान का क्या आचार डालेगी और अपनी बेटी को ही पागल साबित करके कौन सी महान बन जाएगी तू? मैंने बुरी से बुरी माएं देखी है, पर तेरे जैसी स्वार्थी माँ नहीं देखी।
बस कीजिए, मैं आपकी बात नहीं सुनती तो मैं बुरी बहू हो सकती हूँ, मैं इनके लिए बुरी पत्नी हो सकती हूँ, पर मैं मैं बुरी माँ नहीं हूँ बाप, मैं बुरी माँ नहीं हूँ।
Anupama.
स्टार प्लस के ऐसे ही और बेहतरीन लम्हे देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे यूट्यूब चैनल को।